असलाम वरेको मैं यूट्यूब फैमली कैसे आप सब अब जाके आप सब ठीक होंगे मैं भी अल्ला का शुपर है बिल्कुल ठीक हूँ आज है जी संडे और मुझे अभी अभी और आया है तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेर करूं तो मैंने जैसे कि अब आपको बताया थ है किसी चीज के साथ मैंने चावल लगाय रही है किसी साथ मैंने एपना रोटी लगाई वी है कुछीज़ी ऐऊसे ही है तो अभी अभी मुझे जो हैं उसका order आया है उसमें है जी. लंच combo 7 है जिसमें कि मसर चावल है वन-rition one box serving और साथ में जो है भिंडी और रोटी है एक कॉम्बो में जो कॉम्बो एट है उसमें भिंडी और रोटी है ठीक है जी उसको अभी आप देखिएगा कि आपके असी हबड़ दबड़ मचेगी क्योंकि चावल मेरे पास कम है तो मैं अभी एक ग्लास चावल जो है यह भी आपके सामने ही मैंने जस्ट चावल जू है वो धोये है ठीक है जी चावल मैंने दो दी है और जश्ट अभी जो है मैं इसको सासा जो है यहां पर पकालूंगी चावलों को ठीक है क्योंकि 17 मिनट मेरे पास आ रहे हैं और अपना जो है अभी जो राईडर है वो भी आशीं नहीं होगा, तो थोड़ा सा मुझे टाइम शायद मिल जाएगा, तो मैंने का चलें यह order आपके साथ share करती हूं, यह देखें जी मैंने box बना के जो रखे होते हैं, तो इन में एक तो भिंडी की सब्जी है, सबसे पहले मैं वो गरम करूँगी, इसी में फिर मैं आलू फली की सब्जी भी गरम कर लूँगी, यतनी देर में मेरे चावल हो जाएंगे, और मैं एक रोटी भी साथ बना लूँगी, क्यूंकि उसमें, जो मेरी डील है, उसमें एक रोटी भी है, तो अब आब यह देखें कि जल्दी जैसे चावल बनाने हैं, तो उसमें मैं क्या करूँगी, रोटी में थोड़ी हैवी सी बनाऊंगी, क्यूंकि मेरी रोटी थोड़ी हैवी ही होती है, तावल में सीदे भोक है, जो है, वो मैं इसमें डाल रही है, ताकर वो साथ साथ पक जाएंगे, जल्दी हो जाएंगे, अभी मैं थोड़े से ही बना रहे हैं, एक मैंने अलू फली की सब्जी बनाई थी, कल जो फ्रांस बीन की फली आ होती है, उसके साथ तो उसका भी ऑर्डर आया है, यह मेरी एक ही बॉक्स था, मैंने अपने लिए घर के लिए बनाया था, उसमें से एक बॉक्स मैंने निकाला था, तो वो अब मैंने ओफ कर दिये, मसर जो है, वो मैंने बनाई है कली, यह मैंने लगाए हुए है, यह भी मैं अभी आपके सामने करती हूँ, और जो मैंने दाल चावल लगाए हुए है, जैसे कि मैं वन बॉक्स सर्विंग है, तो वो भी मैं आपके सामने, यह जो मेरा बॉक्स है, इस समय मैं उसकी करूंगी अभी भी राइडर असाइन नहीं हुआ तो इसलिए मेरे पास थोड़ा सा है कि मैं इजी लिए अपना काम कर लूंगी अधिक तो यह मुझे दूसरे रूम में जाना पड़ता है यह मैंने जो है वो अपने सामने ही ओडर रखा हुए ताकर मुझे राइडर जो है वो नजर आता रहे कि अभी असाइन हो गया तो मैं फिर उसे साथ से काम करूँ तो यह भिंडी गरम हो गई है और यह तीनों कॉम्बो बनाने के लिए मुझे जो है उन्होंने सेवंटीन मिनट का टाइम दिया है ठीक है जी आप अक्सर पूछ ले होते हैं ना कि आपको टाइम कितना मिला यह वो तो सेवंटीन मिनट का टाइम है जी जिसमें के एक सालन जो है वो मेरा गरम हो गया है इस पर थोड़ी सी हरीमेच मेंगारा डाल देते हैं उपर भी ता कि थोड़ा अच्छे से हो जाए यह हरीमेच डाल के इसको मैं क्लोज कर देती है तब मेरा गरम हो रहा है मैं उसमें साथी रोटी बना लूँ और फिर मैं चावल दिकी भी सर्विंग आपको करके दिखाती हूँ क्योंकर टाइम है तो मैं अभी इसको इसमें भी डाल लूँगी ताके इजी हो जाए अगर मैं कुछ और कर रही हूँ तो मेरा टाइम वेस्ट नहीं हो ठीक है जी अगर आपको आपको दिखाने का मक्सद यह है कि जैसे अगर आपको ऐसा कोई आजाता है तो आप उसको कैसे आंडल करेंगे अब यह देखें यह मेरे पर चावल पड़े होए थे लेकिन यह मेरे इसाथ से थोड़े हैं चावल तो इसलिए मैंने सोचा है कि मैं जल्दी से जो है और चावल बना दूँ जब मैं दम लगाऊंगी तो मैं ये भी इसी में आइड करूँगी ताकर ये भी अच्छे से चावलों के साथ गरम हो जाए ठीक है तो सबसे पहले तो मैं बनाती हूं जी रोटी अब अपनी जो के है मेरी फ्राइब बिंडी के साथ मेरे जो कॉम आज़ी बबी नूर मारे घार आहीं है और वो सो रही थी उसकी अम्मा ने उसको उठा दिया तो वो जो एना अभी थोड़ा चिड़श्ड़ी हुई है और ना जो है वो इसको गाने सुना रहे हैं एक तेरा प्यार मैंन मिलिया और फिर भी चुड़गी इसकी अम्मा बला तो स्वया रहने दो गई पर ना जी अम्मा को समझ आजे तो और क्या चाहिए अच्छ जी बन गई हमारी रोटी बन तो नहीं गई है भी ठाल जीए कवे पे लेकिन ये है कि आटा भी जो है ना गर्मी के साथ कभी मैं उसको फ्रीजर में रख रही होती हूं वाटे को कभी मैं प्रीजर में रख रही होती हूं क्योंकि आपको पते हैं गर्मी बहुत है तो फ्रीजर भी काम नहीं करते हैं उस तरह से तो आपको थोड़ा सा देखना पड़ते हैं अभी यह मौसम ठीक हो तो को फ्रीजर की सूरते हाल भी को बेतर हो ताकि हम चीजर को काट के को चीजर लगा के बना के रख सकें अधर वाइस जो है वो हमें जो है अभी तक जो है ना मुश्किल होती है ठीक है जी यह भी फ्ली के सादन भी तो प्यार हो गया अलू खली वला इसको भी मैंने बंद कर दिये अभी पान को मैं थुड़ा सा वाश करके तो इसी में अपने जो मसर हैं वो भी गरम कर लूँगी चुला मैंने इसलिए बंद नहीं किया था मैंने का फिर आप लोग कंप्लेन करते हैं जी के आपने चुला नहीं बंद किया यह वो अभी आप देखें कि मुझे जो टाइम मिल रहा है उसका यह फाइदा हो रहा है कि अभी तक राइडर असाइन नहीं हुआ तो इसमीन के मेरे जो चावल हैं वो बड़े अराम से बन जाएंगे ठीक है जी यह देखें चावल में बॉइल आ गया है और अब यह चावल जो अभी रोटी बनेंगी तो यह चुला थोड़ा और तेज हो जाएगा सुरी तो उससे यह है के अब मैं इस वकद चुला यह रतार के नहीं रख रही थी वरना उसके सेक लेती मैं दूस्ते के साथ लेकिन चले हो गया है यह चुला हम कर देते हैं बन क्यूंकि हरुआनी डोटी जो है रतियार हो गई है एक ही डोटी मैंने लगाई हुई है ज्यादा आपको पता गर्मी है, घर की रोटी नी बनती तो, लेकिन मैंने थोड़ा सा इसको ना ये की है के चलें, हम लोग ना थोड़ा सा इस तरह से भी और्डर बना के दें, ये देखें जी, ये मेरी बिंडी की सबजी और इसके साथ रोटी मैंने पैक कर दी है, और अब जो है, मैं one box serving जो है, मसर और चावल दूँगी, थोड़ा सा पानी डाल के इसको गरम करूँगी, क्योंकि आपको पता है, फ्रिज में रखने से थोड़ा डाल जो है, वो हो जाती है, गाड़ी-गाड़ी सी हो जाती है, इसमें थोड़ा सा नमक डालती हूँ, क्योंकि जब मैंने खाया था, तो मुझे नमक थोड़ा कम लगा था, और इसके लिए भी मैं धनिया वगरा जो है, वो रड़ी करके रख लेती हूँ, और इसके साथ जो है, मैंने एक salad भी अपने, जैसे जो मेरा menu है, जो मैंने foodpanda पे लगाया होगा है, उसमें मैंने salad भी साथ थोड़ी इसी शो की हुई है, प्याज और टमाटर और हरी मिर्च की, तो मैं वो भी इन्शालला बनाती हूँ, क्योंकि जब जब आप कोई चीज शो करते हैं, तो फिर आप वो ना बनाएं, तो वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, कि कस्टमर जो है, वो कंप्लेंग कर सकते हैं, भी क आपने दिखाया कुछ है और दिया कुछ है, तो इसलिए उस चीज का भी ख्याल लखना पड़ता है, तो मैं ये थोड़ा सा टमाटर और हरी मेर्च और प्यास काड़के वो भी अपने जब ये बॉक्स बनाऊंगी, तो उसके उपर मैं ये डाल लूँगी, ताकि कस्टमर क के पास वो ही चीज जाए, जो के हमने उन्हें अपने मैनियों में शो करवाई ये है, ठीक है जी, इसका मकसद ये है, आपको बताने का भी, दिखाने का भी, कि आप चीजें वो शो किया करें, जो के आपने कस्टमर को देनी भी होती है, अदर्वाइस फिर कस्टमर जो है, वो बैड रूइू देते हैं, या वो ये कहते हैं, जी, जो कहा गया था, वो नहीं दिया, या इस तरह के आपको फिर रिव्यूज मिलते हैं, तो ये जी मेरी सैलड भी त्यार हो गई है साथ साथ, और अभी तक भी राइडर जो है, वो असाइन नहीं हुआ, आपने देखा है के मेरा, तक्रीबन तीनों सालन गरम हो गई है, चावल मेरे बन रहे हैं, और अभी बिलकल भी वीडियो मैंने अभी तक एड़िट नहीं की, एड़िट मीन्स के मैंने अभी पॉज नहीं की है, जैसे ही मैंने ओर्डर स्टार्ट किया है तो मैंने बनानी शुरू की थी, और अभी भी मेरे पास नौ मिनिट अभी आ रहे हैं, लेकिन राइडर कहीं दूर दूर तक भी असाइन होता हुगा नजर नहीं आ रहा हुगा है कि मुझे थोड़ा सा वही बात है कि टाइम मिल गया है कि मैं अगर मुझे कोई ऐसा ओडर आ भी जाते है तो मैं इस तरह से अपना ओडर जो है वह कंप्रेंस की फॉरी चावल बगारा बना के इतना पसीन क्या होगा है कि जैसे ही रडर रसाइन हुग हूगा तो मुझे वैसे मसला कोई नहीं है को में थोड़ा सा ओड़ा सा दिए मैं आपको दिखा सकूं तो असल मक्सद तो आपको आडर दिखाना ही होता है ये दिखें जिसमें थोड़ा सा लीमू भी ने चोड़ दी है ये थोड़ी सी मैंने सैलड बना दी है जो के मैं अपने खाने के साथ दूंगी अब मैं जो है अपने चावल चेक कर लेती हूं दाल मेरी गरम है दो मिनिट लगे अब आप ये देखें कि ये चावल जो है ये साथ साथ हो रहे हैं एक मिनुट की कसर है इसमें उत्ती देर हम अपनी टोकली बगारा रेडी कर लेते हैं जिससे कि हम जो है चावलों को निचोड़ेंगे और अगर दो मिनिट हमें राइडर को खड़ा भी करना पड़ा तो न को मैं साइड़ पर करती हूं और यहां भी मैं दम लगाने के लिए जो है ये रखती हूं ताकि ये उतनी देर गरम हो जाए और हम जो अपने चावल हैं वो इजी ली दे सके ठीक है जी तो यह देखें आपके सामने मैंने ओर्डर त्यार किया और इसमें कोई भी पोज बगार नहीं किया उसके बावजूद जो है वो टाइमली तकरीबन मेरा ओर्डर त्यार अभी भी दो मिनिट आ रहे हैं एक आद मिनिट उपर निचे होगा तो वो खैर है वो मैं फिर हैंड अब यह इन चाबलों के साथ मिलके तो एक अच्छी सी मेरी सर्विंग जो है वो बन जएगी और हम इसको दम लगाएंगे और अपने कस्टमर को दे देंगे अभी भी मैं देख लूँ यह सभी राइडर थोड़ा दूर है दो मिनिट अभी यहार है यह चाबल हमने लगा दी है जी दम पे बाखी चीजे हमारी रेडी है रवर्ट बगरर हम रेडी और आपने लिया जाएगा मैं वीडियो ब्रात टम अब बखरी करने किती करूंगी और उसके बाद मैं आप तक जो है वो खाना लेकि आती हूं आप वेट करें अभी भी मेरे पास टाइम जो है वो एक मिनिट आ रहा है ठीक है जी तो इसलिए कोई ऐसा मसला नहीं है एक आद मिनट ऊपर नीचे भी हो जाएगा और आपने देखे कि मैंने टाइम ली जो है वो अपना सारा काम जो है वो कर लिया है हो गया है तकरीबन बस यह चावलों का दाम में थोड़ा सा यही लग जाए पुरी आग मुझे तेज करनी पड़ेगी अब यह जी कि मैंने वीडियो को थोड़ी दिर किया था पॉस एक मिनिट अभी भी आ रहा है और आएए आप देखें कि दम हमारा लग चुक है राइडर को मैंने खड़ा कर दिया था बाहर अब मैं आपको इसकी सर्विंग बना कर दिखाती हूं कि मैं इसकी सर्विंग कैस आइसे दूंगी ठीक है जी तो यह देखें जी यह आगे हैं जी चावल नीचे इसकी जो प्राइज है वो मेरे रेगुलर जो प्राइज है उससे कम है तो इसलिए जो है मैंने इसकी सर्विंग जो है इसके एक तरफ जो है मैं इस तरह से यह दाल डाल दूंगी आज देखें इस बोक्स में से पूरी सरविंग निका लिया वो मैंने पूरी इसके उपर डाली है ऐसा नहीं है कि मैंने स्मिन कम डाल दिया ठीके जी यह और साथ इसके स्लड जो है यह मैं से साइड पे थोड़ा सा रख देती हूं कि अगर उनको मिक्स करके खानी हुई हैं जैसे भी खाना होगा वो खा सकते हैं ये देखें जी ये मेरी वन बॉक्स जो है वो दाल चावल की सर्विंग है ठीक है और इसके साथ मैं जे चमज भूल गया था शुकर है कि मुझे याद आ गया तो मैंने चमज भी निकाल ली है औ दो अब इसे भी जावल दोगे रख दूब इसमें अब यह देखें जी इस बॉक्स में जो है मैं यह अपनी जो ओर रहे इसको पैक करूंगी नीचे जो आलू खली के सबजी है और इसके उपर जो है ये वो है और यह रोटी और साथ में जो बिंडी की सब्दी है मेरी यह उसकी पैकिंग है और यह मैं इस तरह से पैक करके अभी मैं राइडर को दे के आती हूँ और फिर आप से आके मिशती हूँ तो देखा आपने मैं अपना जो है वो ओर्डर कंप्लीट करके तो मैं राइडर्स को दे आई हूँ जी और आपके सामने ही मैंने सारा ओर्डर प्रिपेर की है और यह मेरे प्रो कस्टमर थे जिनकों के डिलिवरी फीज जो है फ्री होती है तो उन्होंने वन लंच कॉम्बो सेवन वन लंच कॉम्बो एट और वन अलू पली की सबजी उसका ओर्डर किया था तो वो मैंने उनको बना के दे दिया जी तो होफुली कि आपको यह और अच ही लगी होगी अब यह जरा सी जो धाल है यह मैं किसी और चीज में डाल वेती हूं अपने बरतन से मेटती हूं और इंशालला मिलती हूं आपसे किसी नेक्स वीडियो के साथ अब मुझे दीजी इजाज़त अलाहाफेज